Hello everyone, this is Kavita Sahu and today we are going to learn a Hindi letter D. देखिए, ये जो आपको आकरती दिख रही है, ये हमारे D अक्षर की आकरती है. इसकी ध्वनी कैसी होती है? D. अब आप सभी मैम के साथ इस ध्वनी को दोर आईए. D. अब हम D से बनने वाले कुछ शब्द देखते हैं. जैसे द से दर्वाजा, द से दवात, द से दवाई, अब द से दर्जन. अच्छा, अब हम D की आकरती को अपनी टू फिंगर से ट्रेस करेंगे. सबसे पहले छूट इस स्टेंडिंग लाइन बनाईए और फिर बड़ा सा कर्व करिए. कर्व को थोड़ा सा उपर ले जाकर, नीचे इसकी टैल निकाल देजिया. और इस पूरी आकरती पर एक स्लीपिंग लाइन बनाईए. यह हमारे दर्व की आकरती है. अब हम इस दर्व की आकरती को अपनी टू लाइन की कॉपी में राइट करना सीखेंगे. दर्व अक्षर लिखने के लिए हम सबसे पहले उपर वाली लाइन से एक छोटी से स्टैंडिंग लाइन बनाएंगे. और एक बड़ा सा कर्व बनाएंगे. इस कर्व को उपर ले जाते वे कर्व करके नीचे इसकी टैल निकाल देंगे. और इस दर की आक्रती पर एक स्लीपिंग लाइन बनाएंगे. यह हमारे दर्व अक्षर की आक्रती है. अब आप सभी को इस दर की आक्रती को अपनी कॉपी में राइट करना है. थैंक यू.